पेरिस ओलंपिक में हिस्सा लेने के बाद में महिला रेसलर vinesh phogat देश वापस लौट आई हैं और दिल्ली एयरपोर्ट पर फैंस ने विनेश का जोरदार तरीके से स्वागत किया। विनेश का मेडल विजेता की तरह स्वागत किया गया है और फैंस को देखकर विनेश भावुक हो गई। पेरिस ओलंपिक में महिला 50 किलोग्राम रेसलिंग के गोल्ड मेडल मैच से ठीक पहले 100 ग्राम वजन ज्यादा होने की वजह से vinesh phogat को अयोग्य घोषित कर दिया गया था। कड़ी आपत्ति जताई थी। इस पूरे मामले को लेकर विनेश ने court of arbitration for sports में साझा सिल्वर मेडल देने की अपील भी की थी, लेकिन उनकी याचिका को 14 अगस्त की शाम सीएएस की तरफ से खारिज कर दिया गया। गोल्ड मेडल मैच से ठीक पहले अयोग्य करार दिए जाने के बाद में विनेश ने कुश्ती से अपने संन्यास का ऐलान कर दिया था। अब vinesh phogat वापस देश लौट आई हैं। उनका चैंपियन की तरह स्वागत किया गया है। स्वागत देखकर vinesh phogat भावुक हो गई। ये तीन तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तीन तस्वीरें आप देखिए। पहली तस्वीर है एयरपोर्ट से ठीक बाहर की तस्वीर, जहां उनके साथ में साक्षी मलिक और साथ ही बजरंग पुनिया भी मौजूद थे और ऐसे में एक चैंपियन की तरह vinesh phogat का स्वागत किया गया।
The response is overwhelming from every corner of the country.
दूसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जब vinesh phogat की गाड़ी आगे बढ़ी और जगह-जगह पर उनका भव्य स्वागत किया जा रहा था एक चैंपियन की तरह, और अपनों का ये प्यार देखकर विनेश भावुक भी हो गई। वही तस्वीर आप ये तीसरी तस्वीर देख सकते हैं जब vinesh phogat भावुक हो गए और अब वो अपने पैतृक गांव जाएंगी, यहां से अपनी मां से मुलाकात करेंगी और साथ ही हरियाणा के सांसद भी इस दौरान उनके साथ में मौजूद हैं। ये तीन तस्वीरें आपके सामने हैं जब vinesh phogat का कई जगह पर स्वागत किया गया, उनके काफिले में कई लोग शामिल हुए और अपनों का ये प्यार और अपने देश वापस लौटकर vinesh phogat भावुक हो गई। तो दिल्ली एयरपोर्ट की ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरें आप देखिए, अपने आप को विनेश नहीं रोक पाई और एक चैंपियन की तरह जब उनका स्वागत किया गया भारत में तो विनेश अपने आंसू नहीं रोक पाए। ये तीन तस्वीरें आपके सामने हैं। विनेश का एक चैंपियन की तरह स्वागत किया गया
आप सब भावुक हैं, कुछ कहना चाहोगे? पूरा देश इंतजार कर रहा था आपका।
और इसी दौरान विनेश का ये कहना था कि मैं अपने आप को बेहद सौभाग्यशाली मानती हूँ।
आप सब भावुक हैं, कुछ कहना चाहोगे? पूरा देश इंतजार कर रहा था आपका। चाहोगे? आप सब भावुक हैं, कुछ कहना चाहोगे? पूरा देश इंतजार कर रहा था आपका।
विनेश कुछ कहना चाहोगे?
तो एयरपोर्ट के बाहर से ये तस्वीरें आपके सामने हैं और अब हरियाणा जाएंगी विनेश फोगाट। यहां से तकरीबन 130 किलोमीटर का रास्ता सफर वो तय करेंगी, जहां पहुंचकर अपनी मां से विनेश फोगाट मुलाकात करेंगी। तो विनेश से उम्मीद थी कि वो गोल्ड मेडल लेके आएंगी, हालांकि 100 ग्राम उनका वजन ज्यादा था, जिसके चलते उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। उसके बाद भी विनेश फोगाट ने ये मांग की थी कि उनको सिल्वर मेडल दिया जाए, लेकिन वो याचिका भी खारिज कर दी गई। लेकिन अब जब भारत लौटी हैं विनेश और उनका एक चैंपियन की तरह स्वागत किया जा रहा है, तो ऐसे में विनेश फोगाट भावुक हो गई और उनके आंसू छलक पड़े। तो भारतीय रेसलर विनेश फोगाट ने पेरिस ओलंपिक 2024 में शानदार प्रदर्शन किया था। विनेश कुश्ती स्पर्धा के फाइनल में भी पहुंच गई थी और जो सेमीफाइनल का उनका परफॉर्मेंस था वो बेहद शानदार रहा, लेकिन जब वो फाइनल में पहुंची तो उनका 100 ग्राम वेट ज्यादा आ गया, जिसके चलते उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। विनेश फोगाट ने खुद को अयोग्य ठहराए जाने के खिलाफ सीएएस में अपील भी दाखिल की थी, हालांकि वहां पर वो याचिका खारिज कर दी गई। और अब जब भारत लौटी हैं विनेश तो उनका भारतीय कैसे खुले दिल से स्वागत कर रहे हैं एक चैंपियन की तरह, वो देखकर विनेश अपने आप को नहीं रोक पाई। तो विनेश के साथ में इस वक्त साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया उनको रिसीव करने के लिए पहुंचे थे। एयरपोर्ट पर कांग्रेस के सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने उनका जोरदार स्वागत किया। विनेश अब दिल्ली से अपने गांव बलाली जा रही हैं। ये तस्वीरें उसी दौरान की है और विनेश की स्वदेश वापसी को लेकर दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट से लेकर उनके गांव बलाली तक स्वागत की तैयारियां की गई हैं। जगह जगह पर देखिए लोग मौजूद हैं, विनेश का इंतजार कर रहे हैं और वो जहां जहां से भी होकर गुजर रहे हैं उनका काफिला, लोग उनका बड़े ही उत्साह के साथ में, खुशी के साथ में विनेश का स्वागत करने के लिए काफी देर से मौजूद हैं और लोग इंतजार कर रहे हैं कि जब विनेश वहां से गुजरेगी तो उनका स्वागत किया जाएगा। और ये तस्वीरें आपके सामने हैं और विनेश वतन वापसी के बाद में काफी भावुक भी नजर आई हैं। भारतीय पहलवान विनेश फोगाट ने कहा कि मैं सभी देशवासियों का धन्यवाद करती हूं, ये उनकी तरफ से इसमें स्टेटमेंट सामने आया। और आगे उन्होंने कहा कि मैं बहुत सौभाग्यशाली हूं, भाग्यशाली हूं, ये बात विनेश फोगाट ने थोड़ी देर पहले ही कही है। और साथ ही विनेश के गांव की अगर बात कर ली जाए तो वहां पर भी उत्सव जैसा माहौल है। तैयारियां पहले ही शुरू हो चुकी थी कि विनेश जब वहां पर पहुंचेगी तो उनका जोरदार स्वागत किया जाएगा।
तो पूरा देश विनेश विनेश की खूब तारीफ कर रहा है और साथ ही भारत की बेटी होने पर विनेश भी काफी गर्व कर रही हैं और ऐसे में उम्मीद उनसे स्वर्ण पदक की थी और जिस तरह से उनका परफॉर्मेंस रहा शानदार सेमीफाइनल में, उसकी हर ओर तारीफ भी हो रही है। और जब भारत वापस लौट आई हैं विनेश तो उनका एक चैंपियन की तरह स्वागत किया जा रहा है और अपनों के बीच में vinesh phogat भी अपने आप को नहीं रोक पा रही हैं।